Hi friends, welcome to pure veg recipes. Friends, आज मैं आपके साथ एक ऐसे ड्रिंक की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ कि जिसको आपने अगर पी लिया तो आप चाहे सारा दिन कितना भी धूप में घूमते रहेंगे, आपको कभी भी लू नहीं लगेगी। और अगर लू लग चुकी है तो वो भी इस ड्रिंक को पीने से ख़त्म हो जाती है। तो बहुत ही बेस्ट ड्रिंक है। आइए देखते हैं इसके इंग्रेडिएंट। तो इंग्रेडिएंट में सबसे पहले मैंने ले लिया है एक row mango kacha aam और दो hari mircheं ले ली हैं और फ्रेश पुदीने की पत्तियाँ ले ली हैं थोड़ी सी और Salt namak ले लिया है अकॉर्डिंग टू टेस्ट। और सबसे पहले इस आम को हमें डायरेक्ट आग पर पकाना होता है। तो आप देख रहे हैं कि कैसे मैंने इसे डायरेक्ट रखा हुआ है। और इसे पकाते टाइम एक चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें इसे कंटिन्यूसली हिलाते रहना है, नहीं तो ऐसा ना हो कि एक तरफ से पक जाए और दूसरी तरफ से कच्चा रह जाए। तो इसे कंटिन्यूसली हिलाना है। अब आप देख सकते हैं आम का बिल्कुल कलर भी चेंज हो चुका है, तो मतलब कि ये बिल्कुल पकने के आधा पक चुका है। और हम कैसे पता लगाएं कि ये प्रॉपरली पक चुका है, तो उसके लिए अगर हम इसे प्रेस करते हैं हल्का सा तो बिल्कुल दबना शुरू हो जाएगा। तो जब बिल्कुल दबने लग पड़ता है तो इसका मतलब ये प्रॉपरली पक चुका है। और इसके साथ में मैं hari mircheं हैं उनको भी पका रही हूँ। तो अब बिल्कुल ये प्रॉपरली पक चुका है। आप देख सकते हैं प्रेस करके मैं दिखा रही हूँ आपको, बिल्कुल प्रेस हो जा रहा है इजीली से। और मिर्चें भी बिल्कुल पक चुकी हैं। अब मैं इसका जो छिलका है उसको पील कर लेती हूँ। और अब मैं इसे बिल्कुल इसके छोटे-छोटे पीस काट लूँगी। बिल्कुल जब ठंडा हो जाएगा आम तभी ये छिलका छीलना है। और इसका जो अंदर का है वो सारा चाकू से इस तरह से काट लेना है, इसका जितना भी फाइबर है। अब ये मैंने एक ग्राइंडर जार में डाल दिया है और साथ में पुदीने की पत्तियां भी डाल दी हैं और Salt namak भी डाल देती हूँ। one teaspoon namak है ये। और chini अगर आप पसंद करते हैं, इसमें थोड़ा सा खट्टा ज़्यादा लगता हो तो इसमें one teaspoon chini भी डाल रही हूँ मैं। और अब इसे ग्राइंड करना है। तो अभी देखिए ये ग्राइंड हो चुका है प्रॉपरली से। और अब इसका जो अगर थिकनेस ज़्यादा लग रही है तो इसमें पानी डाल करके इसे थोड़ा सा पतला करना है, क्योंकि हमें इसका ड्रिंक बनाना है।
तो आप देख सकते हैं इस तरह का ये थोड़ा थिक है। तो इसका ड्रिंक बनाने के लिए इसमें अभी मैं एक गिलास, यानी कि इससे आपके जो हैं वो दो गिलास तैयार हो जाते हैं। एक आम से आप दो गिलास ड्रिंक तैयार कर सकते हैं। तो अब मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। तो एक गिलास में मैंने इसे ड्रिंक को डाल दिया है और अब इसमें थोड़े से आइस क्यूब डाल देती हूँ। तो ये मैंने आइस क्यूब्स भी डाल दिए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारा ये ड्रिंक तैयार हो गया है। तो आप चाहे सारा दिन गर्मी में, धूप में घूमिए और आकर के इस ड्रिंक को पी लेते हैं तो आपको किसी भी तरह की लू नहीं लगेगी और अगर लू लग चुकी है तो वो भी आपकी जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। तो ये गर्मियों के लिए यूँ समझिए कि एक वरदान है। तो आई होप फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इस वीडियो को शेयर भी करें ताकि और भी गर्मियों में इस वीडियो का फ़ायदा ले सकें। और फ्रेंड्स आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं, आप इसको ड्रिंक को पिएं, बनाएं और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये ड्रिंक आपको कैसा लगा और कितना यूज़फुल है। तो और आई होप फ्रेंड्स आपको रियली में ये वीडियो हेल्पफुल होगी। Thanks for watching my video.